कि मैंन के बैक साइड पर लगे हैं कीडे और देखिए मारा पतल वाला चाह को बहुत ही तरीके से ट्रिट्मेंट किया और यह वाले गिनोर टाइब के कीडे थे जो कि रिमूव हो सुगे हैं हैंड वाले चागू ट्राइफ उपोबी वाले कीडे को निकल चुका है बड़ा वाला होल वाले कीडा इसके पूर ही पीठ पे ही लग गया था हर निकल चुका है और यह चोटे-चोटे मैगोर्स के घवत थे जो कि यह भी निकल चुके हैं हमारे बड़े वाले चाकू ने बहुत ही सिफ तरीके से ट्रिप्ट किया जखम वाले कीडे को और देखिए होल वाले चोटे-चोटे होल वाले कीडे थे जो कि यह भी निकल चुके हैं और देखिए हमारा गोल्डेर वाले चाकू भी रिमू किया कुछ कीडे को और हमारा फिलोर वाले चाकू भी निकाला कीडे को और हमारा बड़ा बड़ा चाकू भी ट्रिप्मेंट कर रहा है इसके पूरी ही बैक साइट को हम दो ट्रिप्मेंट करेंगे आज और देखिए पतलोला कीडा हमारा निकल चुका है चिम्टी धिरी धिरी रिमू करेगा रिडवले कीडे को आसानी से और देखिए इसको भी रिमू किया और ये वाला कीडा ये भी निकल चुका है सेप तरीके से और ये वाला लास्ट वाला ये भी निकला बहुत ही ओसम तरीके से चिम्टी आगे हमारा क्रीम वाला दवा और देखिए क्रीम वाला दवा बहुत ही सेप तरीके से लग चुका है सेफ तरीके जब लोग देख सकते हो इस आदमी के हेड पे बहुत ही तगड़ी वाले कीड़ी लगे हैं बहुत ही गिनरों टाइप के तो देखे हम लोग चाकू के मादर से कुछ कीड़े वाले को कीड़े को निकाले और ये रेट टाइप के फंगल को भी हम लोगों ने काट की निकाल दिया है पूरा गप पूरा और ये हमारा गिड़ासा वाला चाकू था जो कि ये भी सेफ तरीकी से रिमू किया बहुत सारे कीड़े को अब और ये ट्राइप पॉपिया वाले कीड़े थे योग कि ये भी रिमू हो सुके हैं और ये जखम वाले कीड़े भी सेफ तरीके से रिमू हुए पूरे के पूरे और ये ट्राइप फोबिया वाले कीड़े थे जो कि ये भी रिमू हो चुके हैं पूरे के पूरे और ये रिमू वाले कीड़े भी सेफ तरीके से निकल चुके हैं तो दीकी हमारा बड़ा वाला चाकू बड़े वाले कीड़े को एक ही बार में काटके निकाल दिया पूरा का पूरा आगे हमारा हैंड वाला चाकू जो कीड़े के चोड़े चोड़े चीटी वाले कीड़े को निकाल दिया एक ही बार में और हमारे यरितीला वाला चाकू था जो कि यह भी सेफ तरीके से ट्रेट्मेंट किया कुछ कीड़े को और यह हमारा गॉल्डे वाला चाकू भी देगी सेफ तरीके से कुछ कीड़े को काटकी दिया और दिखिए बहुत सारी कीड़े कटकी गिर्च के हैं भी थोड़े बहुत कीज़े बचे हैं तो देखिए हमारे चाकू ने बहुत ही सेफ तरीके से मैंगोड्स वाले कीड़े को निकाला हमारा दवा आ गया है और देखिए दवाई लग चुकी है इसके पूरे ही हेड पे और आगे हमारा कॉटन वोल्ड रुई तो हम लोग टाइमर अभी चला देते हैं तो टाइमर चलने लगा है तो टाइमर चलने के बाद देखते हैं हमारा फाइनल रिजट क्या निकलता है इसके हेड को हम लोगों ने ट्री ही चेस्ट पे लगे हैं कीड़े चोटे चोटे जो कि हम चिम्टी के मादम से दिरे दिर रिमूव करेंगे और इसका फुल ट्रेटमेंट करेंगे हम लोग आज पूरा फुल इसका तो देखिए बहुत सारे गिनरने टाइप के कीड़े लगे हैं और हम लोग देखिए चिम्टी के मादम से दिरे दिर रिमूव कर रहे हैं और ये देखिए कीड़ा पकड़ा गया और देखिए से तरीके से हम लोगो काम खतम हो चुका है आगे हमारे दूसरा वाला चाबू और देखिए इस होल वाले कीड़े को हम बोग ने बहुत ही सेप और ओसम तरीके से निकोल दिया है पूरा का पूरा और ये भी कुछ केड़े थे ये भी हम लोगों ने रिमूव कर दिया है बहुत ही ओसम वर लुक तरीके से और ये खिनोड़े टाप की कीड़े है जो कि इसके हैंड में लगे हुए थे हम लोगों ने निकोल दिया है इसको पूरे ही चिष्ट में लग गया है कीड़े हम सब को निकाल देंगे पूरे के पूरे कीड़े को तो ये ट्राइफोफोबिया वाले कीड़े के पूरे कट के गयस सुके हैं अब ये गिनोड़े टाप के कीड़े को काटेगा और देखिए ये गिनोड़े टाप के कीड़ा भी बहुदी से तरीके से गयस सुका है आगे आगे आवारा दूसर वाला चाकू और देखिए बहुत ही आसमोड लुक तरीके से ये काट के पूरे का पूरा गिड़ा दिया हैंड वाला चाकू आया ये गिनोड़े टाप की गिड़े वो काटेगा और देखिए ये गिनोड़े टाप कीड़ा बहुत ही तरीके से गिर्थ सुका है और देखिए इसका चेश्ट बिल्कूल भी क्लीन होच सुका है बहुत ही आसमोड लुक तरीके से और यह हमारा बड़ा उला चाहकूब बहुत सारे मेंगोर्स को एक यह बार भी काट की निकाल दिया है आगे हमारे इस परे से हम लोग दबाई डाल देते हैं तो देखिए दबाई डाल चुकी है अब हमारे इस परे का काम खतम हो चुका है हमारा आज गया कॉटन बुल तो टाइमर चल रहा है और टाइमर चलने के बाद देखते हैं फाइन रिजल निकलता है ट्रीटमेंट हो गया जैसा आप लोग देख सकते हो इस लड़की के जीप में बहुत ही ज्यादा वायरस हो गये है और ट्राइफोपोबिया वारे वायरस हो गये है और देखिए हम चाकू के माध्यम से बहुत ही सेफ तरीज के इसे रिमू किये कुछ गीड़े को और देखिए यह हमारा चाकू बड़े वायरस को एक ही बार में काटके गिरा दिया है और यह चोटे चोटे गीड़े डाइब के गीड़े को भी हमारे चाकूने काट आए की बार में गाइस अब लोग देख सकते हूं होट पर लगे हुए कीड़े को भी हम लोग ने रिमू किया और यह कुछ ब्लैक वाले कीड़े लगे थे इसको भी हम लोग ने सेफ तरीके तकाटा और यह भी कुछ गिनुरे टाइब की कीड़े थे जो कि यह भी रिमूव हो सके हैं और यह बड़े वाले कीड़े को एक ही बार भी काड़के रिमूव करती हैं लोग और यह चोटे चोटे किनुरे टाइब की कीड़े पर रिमूव हो सके हैं और हम लोग आज इसके पूरे हीट जीब को बहुत ही से तरीके से ट्रीट्मेंट करेंगे और अब कुछ ही वारस बच्चे हुए हैं जो कि हम लोग रिमूव कर दिये तो देखिए बहुत सारे कीड़े को हम लोग ने काट के रिमूव कर दिया हमारे इस्प्रे आगया तो इस्प्रे से अब लोग दवाई का छिड़काव कर देते हैं तो देखिए दवाई का छिड़का हो चुका है बहुत ही ओसम तरीके से आगे हमारा कॉटन मूड रोई तो टाइमर चलने देते हैं टाइमर चलने के बाद देखते हैं पाइनल रिजल्ट क्या निकलता है हमारा आइस इस मैन के पूरे ही दे के टोन ग्यू पे लग गए हैं कीड़े और इसके पूरे जीप पर का हम लोग कीड़े को रिमूव करेंगे एक ही सिगेंड में तो यह ट्राइपपोबिया वाले कीड़े हैं जो यह भी सेप तरीके से कटकी निकल चुके हैं एंड वाला हमारा चाकूँ आ गया और देखिए फंगल वाले कीड़े को बहुती सेप और रौसब तरीके से निकाल चुका है आगे हमारा वैक्यूम और ये देखिए कीड़े को पकड़ा और रिमूव कर दिया है एक ही सिकेंड में और दूसरा वाला भी पकड़ा गया और ये वाला कीड़ा भी देखिए सेब तरीक से निकल चुका है हमारा वैक्यूम का काम खतम आगे हमारा चाकू और ये गिनावने टाइप की केड़े को का और ये वाला भी देखिए सेफ तरीके से कटके निकल की गिर चुका है टेंजरस कीड़ा था और ये फेफिडे वाला भी कीड़ा देखिए गिर चुका है हम लोग आज पूरे इसके जीप का ट्रेशन करेंगे और ये आख वाले कीड़े भी देखिए निकल चुके गिर चुके हैं बहुती सेफ तरीके से आगे गोल्डेन वाला चाकु हमारा और देखिए गोल्डेन वाला चाकु बहुती सेफ तरीके से निकल चुका है एक ही सेकेंड में और ये मैंगोट्स के घवत थे जो कि ये भी सेब तरीके से कटके निकले और ये मैंगोट्स वाले गिनोर टाप की कीडे थे जो कि ये भी कटके निकले और इसके दूसरे साइड भी लग गये थे तो इसको भी हम लोग ने सेब तरीके से काटके निकाला और ये सिंग वाला कीड़ा भी गिर चुका है सेब तरीके से और ये दूसरा वाला भी सिंग वाला कीड़ा ये भी गिर चुका है आसानी से और ये हमारा सिल्वर वाला चाकू बहुती सेब तरीके से रिमो किया कुछ कीड़े को और देखिए काड़िदार वाली कीड़े भी इतके जीब से निकल चुके है अब हमारा दवा लग चुका है और दूसरी जगे भी हमारा दवाई लग चुका है अब हमारा आगे अब कॉटन बोल्ट रूई और हम लोग अब टाइमर चलाएंगे तो देखिए हमारा टाइमर भी चल रहा है